अब वुघ को कि नहीं है कि हम पमाग तोपिक थे कर शुकर तो बतव कर चुकित है कल ने आको आप वाध्येशन और लेग्टेशन पीरिट्स के बारे में भी औरतफ़ समझ दिया में इन अजिस Anda क्या होते हैं कि आज हम आपके रहें कि जिस्तानाथ है कि पॉपुलेशन कि एक्सप्रोजन कि हमारे देश में पॉपुलेशन लगा कि जानते हैं कि पॉपुलेशन जैसे जैसे बढ़ रही है वैसे वैसे ठरीज की इक्साइब सेnea बढ़ेगे तेश में भौजन की समस्यां नौक्री की समस्यां रहने की वह अदर शमस्यां में पीदा उने लग जाथ है वैसे वैसे उसकी आवशक्ताय भी बढ़ती चलि जाते हैं तो कि हम जानते हैं का आवश्चता रणा नहीं होती है पॉपुलेशन एक्स्प्रोजन के कई कारण हो सकते हैं जैसे कि हम जाते हैं तक हुमान पॉपुलेशन इंक्रीज डेवाइडे इंक्रीज पॉपुलेशन जब करें बड़ती चली जा रही है दा इंक्रीज पॉपुलेशन रखुपुलेशन जैसे एक्रीशन इंक्रीशन अब निढ़ते हैं कि मनुष्य की बढ़ती ही चल संध्यार देश की कौमी के लिए उनकी रहने के लिए तदा उनके जॉब से रिलेटेड और यहां फूर से रिलेटेड भी मान सकते हैं इन से बहुत सकते ह dlatego तुकि मनुष्य जैसी जैसी सथ्थी संध्यार को बढ़ाएगा उसकी जरूरत भी पढ़ेदी उसको रहने के लिए अत्यदिक 댕क सामान चाहिए उसको जोंपी अत्यदिक चाहिए कि एक घर में बाल लेजे शह परसंस है तो उसकी आसानी से खर्चा उठाने के लिए एक आर्भी बहुत होता है लेकिन जैसे जैसे उनसे भी ज़्यादा परसंस होते चले रहेंगे तो उनका खर्चा उनके रिज्डिटी विवस्नाइगी जादा से ज़्यादा होती है तो मुपक्लेशन को बढ़ने के देज्टे आला हो सके पहला अनेट्टेशन दूस्रा अरली मेरेज्ट को पिसरा Poverty 4. Old rituals 5. Better medical facilities 6. Proper 5. Food 5. Better stories 5. Food 5. Human population 5. Education 7. New India 9. Human population 5. Human population 6. Human population 5. Human population में बच्चों को अच्छे से नहीं दी जाती यदि कोई बच्चों को देता भी है तो बच्चे उसको गलत बें में लेते हैं और जिसके कारण उनको और हमारे देश दोलों कोई हन्यों का सामना करना पड़ता है तो सिक्षाथ का अभाव होना हमारे देश की इकोनोमी को गिरना तता मनुष्य की जन्संग्या को बढ़ने को शू करता है पहले समय में लोग बच्चों की बहुत ज़ती शादिया कर दिया करते थे जिसके कारण वे अट्यदेख संताने पैदा करते थे क्योंकि जब तक वो यंगेस्टी या एडरसेंस स्टेज तक नहुंचते थे तब तक वोंके काफी सारी संताने हो जाया करते थे इस तरह से कॉपलेशन लगाता पड़ती चली थी क्योंकि लोगों में एचुकेशन नहीं थी उनको ये नहीं पता था कि जबदी शादी करने से शारिक, मानसिक तथा कंट्री से related या उत्पण हो सकती है पहले लोग लड़कियों की जबदी शादियां करते थे थे लड़कों की ज़ल्दी शादियां करने से अगरवाशा पर नेगेटिव एफेक्ट पड़ता था, उनके स्वास्त पर भी एफेक्ट पड़ता था, जिसकी बज़ा से उनको कैसा भी आनिया हो जाते थी, तो अर्ली मैरिज भी काफी हद तक बहुत दंड़ियां पराद है इस तरह से कभी किसी भी संतान की ये किसी भी बच्चे की जल्दी शादी नहीं करने चाहिए इससे गलाद इफेंट पड़ता है उसके शरीम पर भी और उसके दोरा जो पॉपलेशन एक्स्पोर्जन होता है उससे देश के स्वास्तित देश की कौने में पर भी सबसे बड़ा प्रभाग पड़ता है कि कोवेर्टी कोवेर्टी आने गरीबी तो गरीबी भी एक ऐसा माइनस पॉइंट है हमारे देश में जदसंक्या को बढ़ने के लिए जिसके बजह से क्रीब लोगी समस्ते हैं कि हमारे ज़्यास जादा संतां ही उतना ही हमारे पास धनाएंगे जब संतां जादा होज़ी तो बढ़े होंगे और जादा से ज्यादा नंब्री करेंगी पोगयवी एक सबसे बड़ा कारव रहा है शुरू से हमारे देश में क्योंकि हमारा देश में पहले नहीं तर लेकिए आपको ज्यादा है क्योंकि लोगों की मानसिक्ता बहुत नीच होती चली जाए लगी है तो पोगयर के गरीवी एक बढ़ा अधारम रहा है देश में जनसंत्या के बढ़ने का जैसे जैसे गरीवी आती है लोग जादा से जादा संतान उत्मन करते हैं जादा से जादा संतान उत्मन करके भी यह समझते हैं जादा से जादा माप्री करेंगे वो जादा से जादा हमारे पास धन आएगा लेकिन जादा संतारों में सभी संताने तो ऐसी नहीं होती जो मावाब के बारे में सोचे या अपने किसी अच्छे स्वास्त के बारे में अच्छे चीजों के बारे में सोचे उन्में से कुछ संताने और बिगडी भी में कर जाते ह वजासे देश को काफि सारे समस्यां का सामना करना परता है Old ritual पुराने समय के लोग यह मानते थे कि घर में लड़की का होना अथ जद एक आवश्यक है घर में एक संताल लड़की की भी होना जरूरी है तो लड़की की चाहवे में के सारे संताल मत्पन कर दिया करते थे जिससे बहुत सारे लड़की पेदा हो जाया करते थे क्या कुछ यह मानते थे कि घर में एक लड़की होना बहुत आवशक है तो उसकी चाहा में भी हो काफि सारे लड़की पेदा कर दिया लगते थे इस वाज़ा से कि लगातार संपानव में ब्रधीग हुती चलीगे, इस तरह से मनश्य की पॉपुलेशन की लगातार इंक्रीज वाइंक्रीज होती होती चलीगे, तो यह कुछ कारण हैं जिनको आप अपनी कॉपी में भी नोट कर सकते हैं. कि उसके बाद आता है तो सबसे बड़ा कारण रहा है आज हमारे देश में बायो टेकनलोजी इतना ज्यादा उपर है आज जिस यूग में रहते हैं उस यूग को हम बायो टेकनलोजी का यूग कहते हैं बायो टेकनलोजी की लिए आज मेडिकल फेसिलिटी इतनी अच्छी हो गई है विबिन प्रकार में बैक्टिरिया असबाद स्टड़ी करके या उनके अंतर चलने वाली हॉन्मोनल वेल्यूज में परिवर्तन करके आज हमने इस प्रकार की मेडिसन्स बढ़ानी है जो हांफु इसलिए आज बैटर मेडिकल सुवधाय है लोग मरने के वस्ता तर होते होते भी उन मेडिसन्स के माधियों से या औरेशन के माधियों से उनको आसानी से बचाया जा सकता है तो बैटर और लोग मेडिकल फेसिटरी एक सबसे बड़ा काड़ में जनसंक्या के पढ़नेगा तो जैसे जैसे बेटर मेडिकल चली जाएगी वैसे-वैसे लोग की जो जो कम होती चली जाएगे अग्यारी देख रहे हैं अदिसके हुआई आज से कुछ बीमारिया हो तो पर भी अभी काफी सारे जिसर्च चलो रहे हैं उनसे में related medicine बहुत जल्दी मार्केट्स में आईगी और उनका भी इलाज हो जाजा आएगा तो better medical सुननाओं का सबसे बड़ा reason रहा है बहतर genetic engineering process क्या biotechnology या manipulation की आप सकते हैं इस चीज़े हम DNA में अपनी desire character add करके एक ऐसी चीज़े बना सकते हैं जिसके बज़ा से हांफोर से हांफोर भीवाली की break कर सकते हैं प्रोपर food services यह भी नहीं बायो टेक्नोलोजी का इलारण है आज बायो टेक्नोलोजी की मांत्रम से हमने इस प्रकार की fertilizer सुपन कर लिये हैं जिनसे खेत की या किसी field की fertilizer power काफी अच्छी हो चुकी है fertilizer power होने से हम कई सारी ऐसी hybrid species पैदा कर पा रहे हैं जिनकी growth बहुत rapid होती है और काफी लंबे समय तक भी store किये जा सकते हैं आज हमारे पाद बड़े-बड़ store house होते हैं old storage ले लीजे घरों में dry storage होते हैं तो ऐसे बहुत सारे storage होते हैं जहां पर अपनी हम बहुत सारे food services को आसानी से store कर सकता हूं तो बहुत लंबे periods तक store खाया जा सकता है जब तक बूसरी खेती तयार हो जाते हैं तो आज हमारे पाद ऐसे ऐसे fertilizers हैं ऐसे ऐसे बेक्टिरियाज में open कर लिए हैं जिसकी बज़ा से soil की fertility को बहुत जादा increase किया जा सकता है यह भी बहुत बड़ा कारव रहा है human population के expose होने का better food storage जैसा कि मैंने पता है कि हमारे food को store करने के लिए बहुत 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 से बहुत ऐसे चीज़ें हैं जिनमे आप food को बहुत अच्छे से store कर सकते हैं जैसे बड़े-बड़े cold storage आपके आसपास देखी जा सकते हैं आप जहां रहते हैं महाँ पर cold storage भी है जिनमें हम बहुत सारी भड़ी सबजियों को या ब्रैसी सबजियों को या खात नहीं के सकते हैं अना जाओं भी आसानी से store कर सकते हैं तो हम जब देख रहे हैं कि सारी भड़े हमारे पास हैं तो population को expose करने से कोई नहीं दोग समता है तो population और ज़्याद है कि जब हमारे पास कुछे food nutrients होंगे बहतर पैड़ी पर सुनना है होगी तो हम क्या सब्सक्राइब बढ़ रहे हैं तो देश को पैसे की कमी आ जाती है जिससे देश के अंदर काफी सारे कर्ज होते हैं और उसका खामियाजाद population में जो ब्यक्ती हैं उन सभी को भगतना पड़ता है इस तरह से देश गुलाम भी हो जाता है और काफी सारी प्रोफोंज का सामना भी करना पड़ता है तो आपके सामने इस सारी चीज़ा यहां देगे इनने इनको आपके कोपी में भी नोट कर सकते हैं और इनके बारे में आप लिख सकते हैं अपने विचार कि अने अजुकेशन इस तरह से भातक रहा है अर्ले मेरिश कैसे पॉपलेशन को एक्सक्रोज करती है वह एक गरीवी के त्वारा हम किस तरह से पॉपलेशन बढ़ा रहे हैं ओल्ड रिचुवल्स पुराने बीट की दिवाज जब होती है कैसे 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 पॉपलेशन के लिए कि अच्छे स्टोरीज क्मारे देश की फॉपलेशन लगा तरुपलेशन तरह होती हमारे पातगी तो पूपलेशन नहीं की बढ़ रहे है अज़ी तो स्थोर्य काफी पॉपलेशन को था आप आसानी साथ में विचार इस दर्यक्ति कर सकते हैं और अच्छे से लिखकर दिखा सकते हैं जब आपके स्कूल ओपन होंगे फिर आपके यह सारे चीज़ा चैनकी जाएगी इस तरह से आपको यह पता लग चुका कि population explosion क्यों हो रहा है तो जब population explosion हो रहा है तो population को control करने के लिए भी हमको कासी सारे method का use करना पड़ता है कि population को कैसे कैसे control किया जाए और population जैसे बढ़ रही है उसके दौरा जो भी हम लोगों को परेशानिया है उनको भी कैसे-कैसे handle किया तो इस सारे चीज़ा है हम आसानी से इसमें पढ़ सकते हैं तो population को exposed करने के लिए कारण होंके हैं जिनके बारे में आपको अपने विचार व्यक्ति करने हैं उसके बाद फिर हम नेक्स और पर आप से मिलेंगे तब तक के लिए इन सारे चीज़ां को आप अच्छे से follow करिए and stay home, stay here